Hello friends, welcome to Unacademy. दोस्तों, Unacademy आपके लिए एक बहुत ही नई और बहुत ही प्यारी सीरीज लेकर आ रहा है by the name of Kitaab series. UPSC के सिविल सर्विसेज के जो एस्पिरेंट्स हैं वो कई किताबें पढ़ते हैं अपने कोर्स को ध्यान में रखते हुए, अपने syllabus को ध्यान में रखते हुए, और उस दौरान उन्हें बहुत सारी और किताबों से प्यार हो जाता है जो वो पढ़ना चाहते हैं लेकिन वो नहीं पढ़ पाते हैं। टाइम नहीं मिलता है, एग्ज़ाम नज़दीक आ जाता है, लेकिन पढ़ने की इच्छा ज़रूर रहती है। तो अगर अगर आपको कोई बोले कि आपको बहुत सारी नई नई किताबें, बहुत प्यारी प्यारी किताबें जो आपने हमेशा सोचा आप पढ़ना चाहते हैं लेकिन आप नहीं पढ़ पा रहे, उन किताबों से रिलेटेड यदि आपको एक बहुत ही एनरिच्ड डिस्कशन मिल जाए तो आपको कैसा लगेगा? आपको एक ऐसा डिस्कशन मिल जाए जो कि ना केवल आपको बहुत सारे नए थॉट्स देगा, बहुत सारे नए पर्सपेक्टिव्स देगा, बट बहुत सारी ऐसी चीज़ें देगा जो शायद आप इंटरव्यू के अंदर बोल पाए, शायद आप आंसर के अंदर लिख कर आ पाए, तो आपको कैसा लगेगा? शायद आपको अच्छा लगना चाहिए दोस्तों। उसी प्रकार के थॉट को ध्यान में रखते हुए इस किताब सीरीज को डिज़ाइन करा गया है Unacademy द्वारा दोस्तों, जिसमें आपको one to two classes per week दी जाने वाली है। ये मल्टी एडुकेटर सीरीज है दोस्तों। हिस्ट्री की किताबें, ज्योग्राफी की किताबें, पॉलिटी की किताबें, आईआर की किताबें, इकोनॉमी की किताबें, Ethics से रिलेटेड किताबें, बहुत सारी किताबों को जो है आपके सामने डिस्कस करा जाएगा। उनके जो सिनॉप्सिस बोल सकते हैं आप, समरी बोल सकते हैं, इंपॉर्टेंट आइडियाज़ बोल सकते हैं, उन आइडियाज़ को आपके सामने डिस्कस करा जाएगा। इस सीरीज़ को आपके बेनिफिट के लिए स्टार्ट करा जा रहा है दोस्तों from seventeen of July. And obvious ही बात है कि जो किताबें हम उठाएंगे वो अपने आप में बहुत ही शानदार किताबें रहेंगी, बहुत ही बेमिसाल किताबें रहेंगी, बहुत ही बेस्ट किताबें रहेंगी। And of course they are also going to be aligned with the UPSC civil services exam के syllabus के साथ दोस्तों, राइट। तो ये जो पॉइंट था कि पढ़ना तो हम चाहते हैं, इंफॉर्मेशन नॉलेज तो हम गैदर करना चाहते हैं, पर्सपेक्टिव तो हम गैदर करना चाहते हैं, लेकिन टाइम हमारे पास नहीं है, तो वो टाइम हमारे एडुकेटर आपके लिए डालेंगे और उसके लिए आपको जो है इन क्लासेस के अंदर जुड़ना है। किन प्रकार की किताबों को हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं वो भी आपके समक्ष रख रहा हूं दोस्तों। Rebooting India by Nandan Nilekani, Viral Shah, Mihir S Sharma sir की रिस्टार्ट किताब, बिमल जलान सर की India priorities for the future किताब। तो आप देख सकते हैं, आपने पढ़ा होगा इकोनॉमी के लिए आप उमा कपिला की किताब पढ़ा पढ़ते होंगे, आप उमा कपिला मैडम की किताब, रमेश सिंह सर की किताब आप पढ़ते होंगे, इकोनॉमिक सर्वे आप पढ़ते होंगे, और कहीं आप उन्हीं के अंदर जो है रह जाते होंगे, उन्हीं को ख़त्म करने के अंदर रह जाते होंगे, राइट। तो अगर आपको बहुत अच्छे बुलेट पॉइंट्स इन किताबों के अंदर से निकाल निकाल कर मिले तो आपको कैसा लगेगा? उसी प्रकार से अगर मैं कुछ और एग्जाम्पल्स दूँ आपके सामने, ज़रूर आपने देखा होगा makers of modern India by Ramachandra Guha, जिसके अंदर इतने इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज ऑफ इंडिया के बारे में कितनी अच्छी अच्छी बातें लिखी गई है और पर्सनैलिटीज के ऊपर क्वेश्चन पूछता है, इंटरोगेटिंग कास्ट, कास्ट के ऊपर क्वेश्चन पूछता है, ना केवल जीएस के अंदर पूछता है बट ऑप्शनल में भी पूछता है। Argumentative Indian Amartya Sen sir द्वारा। तो ये किताबों के अंदर से जो आपको पर्सपेक्टिव मिलेगा दोस्तों, जो बातें आपको मिलेगी, जो पॉइंट्स आपको मिलेंगे, अंडरस्टैंडिंग आपको मिलेगी, वो ना केवल आपके आंसर्स के अंदर आपको काम आएगी, शायद आपको ऐसे के अंदर भी काम आ जाएगी। हर जगह ये आपको सारी चीज़ें काम आ सकती है दोस्तों। एनरिचमेंट की ये एक्सरसाइज है, एनरिचमेंट की ये सीरीज है, जिसका आपको पूरा फायदा लेना है।
Ethics के पेपर के अंदर लिखने के लिए बातें कभी-कभी कम पड़ जाती है, स्टोरीज कम पड़ जाती है, राइट। शायद जीवन का एक्सपीरियंस, पर्सपेक्टिव कभी-कभी कम पड़ जाता होगा यंग स्टूडेंट्स, यंग एस्पिरेंट्स के अंदर। तो अगर आप पढ़ें as I see by madam Kiran, Kiran Bedi, wings of fire by A P J Abdul Kalam sir, Mahatma Gandhi ji की किताब माई एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रुथ, तो बहुत ही शानदार किताबें हैं। और ये तो सिर्फ एक छोटी सी लिस्ट है दोस्तों, जो किताबें हम कवर करने वाले हैं उसकी लिस्ट काफ़ी बड़ी है। इस सीरीज़ के अंदर आपको जुड़ना है, right. One to two classes per week series आपको मिलने वाली है दोस्तों। इसमें मल्टी एडुकेटर है, बहुत सारे एडुकेटर्स मिलकर पढ़ाएंगे। सिविल सर्विसेज के एग्जाम के साथ बिल्कुल अलाइंड तरीके से सारी चीज़ों को आपको दिया जाने वाला है। तो इसका आपको बेहद फ़ायदा उठाना है दोस्तों, और इन किताबों को भी पढ़ना है। किताबों को पढ़ने का कोई रिप्लेसमेंट नहीं है दोस्तों, ऑब्वियस सी बात है, लेकिन जितना बेस्ट करा जा सकता है, समराइज करा जा सकता है, वो आपके लिए करा जाएगा। किताबों को तो आपको पढ़ना ही चाहिए, ऑथर ने लिखी है मेहनत करके, उसका जो है उसका कोई कंपैरिजन नहीं है दोस्तों, राइट है दोस्तों। With this will bring this session to an end. Let's crack it. All the very best. जय हिंद दोस्तों।